नमस्ते मेरा नाम प्रीटी चौहान है और मैं जिला गाजीपूर ब्लॉग चक्खनिया ग्रामसभाद जलालाबाद उत्तर पिदेश की रहने वाली हूं और आज इस वीडियो के माथम से मैं यह बताना चाहती हूं कि DEF Organization जो की एक शोशल फिल्ड में काम करने वाली Organization है उसमें मैंने क्या-क्या काम किया है और कौन-कौन से Community Awareness के प्रोजेक्ट में काम किया है तो सबसे पहले मैंने RCC, UNICEF का प्रोजेक्ट था उसमें काम किया है उ इसमें मैंने अलग-अलग एक्टिविटी करके लोगों को COVID-19 से बश्ने के लिए जाबरू किया तो उसके बाद लोगों की काफी अच्छी प्रतिक्रिया रही की दीदी आपने बहुत अच्छा प्रोजेक्ट पे हमें जाबरू किया हमें बताया इस तरीके के शोशल वर्क हमें हर जगे होने चाहिए हर गाव में होने चाहिए तो यह डी आफ का जो प्रोजेक्ट है इसके अच्छी स्थी एप की देखिकेट भी मिवा था घिताने नौ महील्या के आपने दिजिटल Externaliso jils नाम का प्रोजेक्ट था जो गीए फींचन सब्सक्राइस तो उनको मैंने on-line safety योता है on-line payment कैसे करते हैं इन सब चीजों के बारे में घर घर जा जाके awareness के इसमें मैंने 100 महिलाओं को जाकरूप किया आज वो महिलाओं एजिली online payment process कर पाती है साथी चीजे कर पाती है जिसके लिए आज वो मुझे thank you कहती है इसके साथ ही वो DEF organization को भी thanks बोलती है कि वो इस तरीके के community awareness के प्रोजेक्ट पे काम करवारा है लोगों से उसके बाद मैंने digital DD नाम का प्रोजेक्ट है जिसमें महिलाओं के महवारी mensuration cycle के उपर बात होती है कि जो मिथ्य होते हैं जो रोडिवादी सूच होती है उसके कैसे बच्चें कैसे awareness हो इन सारी चीजों पे मैंने digital DD प्रोजेक्ट के अंतरगत काम किया जिससे बहुत सारी महिलाओं को awareness मिली और आज वो अपने महवारी cycle को लेके बहुत ही जादा जागरूप हो चुकी है मैं करेंटली इस टाइम D.E.F. organization में एक प्रोजेक्ट है डिजिटल सेफटी और सेक्योर्टी जिसमें online safety, cybercrime ये सारी चीजों पे मैं लोगों को जागरूप कर रही हूं महिलाओं को लड़कियों को जागरूप कर रही हूं तो इसमें भी उनको ये सीखने को मिलता है कैसे अनलाइन दुखादड़ी से बचे हैं और OTP को इमागे तो ऐसे लोगों को शेयर ना करें इन सारी चीजों पे मैं उनको अवेर करती हूं इसके लिए भी वह बहुत ज़र थैंक्फुल बोलते हैं मेरे लिए कहते हैं D.E.F. organization को भी कहते हैं और भी बहुत सारे प्रोजेक् जैसे डिजिटल लिटरेसी हो किया मैंने D.E.F. का एक और I.C.I. प्रोजेक्ट था अर्ची का भी मुझे चर्टिफिकेट मिला तो इस तरीके के बहुत सारे प्रोजेक्ट्स पे जो द्वारा ही कम्यूटी में कंड़क्ट करने के लिए और इंप्लिमेंट करने के लिए है तो I want to thankful for a D.E.F. organization thank you